जी हाँ दोस्तों, अहमदाबाद और गांधीनगर वालों के लिए सिर्फ पैंतीस रुपए में दाल बाटी, और वो भी जय माता रानी। सिर्फ माता रानी नहीं, जय माता रानी। ये कॉम्प्लेक्स दोस्तों आया हुआ है फूड कॉम्प्लेक्स भाट सर्कल पे, जो गांधीनगर से नज़दीक है, अहमदाबाद से तकरीबन 20 किलोमीटर की दूरी पर है। तो दोस्तों ने कहा चलिए भाई आज दाल बाटी खाई जाए, वो भी पैंतीस रुपये में। और यहाँ पर दाल बाटी के साथ पराठे भी बहुत ही अच्छे और रीजनेबल रेट में है, और फूड जो है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, ऐसा दोस्तों ने बताया। तो हम वीडियो शूट करना तो हमारा बनता है दोस्तों। रेस्टोरेंट को बहुत ही अच्छी यूनिक थीम दी गई है, दो डिपार्टमेंट कंपार्टमेंट बनाए गए हैं बैठने के लिए, काफ़ी अच्छी साफ़ सुथरी हाइजीन वाली जगह है। तो आप पहले रेस्टोरेंट के नज़ारे देख लीजिए किस तरीके से है। बहुत छोटा सा एपिसोड बनाएंगे ताकि फटाफट लोगों को रिव्यू मिल जाए। बाट सर्कल पे ये फूड कॉम्प्लेक्स आया है, जहां पर जय भवानी वड़ा पाव भी है और बाकी और काफ़ी चीज़ें हैं, और मेनू मैंने पूरा कवर किया है, आप रोक के देख सकते हैं। अब एक बाटी के साथ आप दाल लेते तो पैंतीस रुपये, और जिस तरीके से बाटी बढ़ाते जाएंगे आपको थर्टी फाइव रुपीज़ एक्स्ट्रा देने हैं। और दोस्तों बता दूं, इसकी दाल मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत यूनिक लगी, गर्मा गर्म हॉट दाल। और अगर घी डलवाना चाहते हैं दोस्तों ट्वेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा होगा, तो आप घी भी डलवा सकते हैं। अगर आप घी, एक कटोरी घी आपको डाल देंगे। छाछ वगैरह जो नॉमिनल चार्ज होते हैं वही है, और वाटर बॉटल वगैरह के चार्ज भी वही है। सबसे पहले जैसे हम गुजराती कहीं भी खाना खाने जाते हैं दोस्तों, तो पहले मंगवा लेते पापड़। तो हमने मसाला पापड़ मंगवाए और मसाला पापड़ दोस्तों के साथ एंजॉय किए। अब दोस्तों सभी के लिए हमने दो दो बाटी मंगाई, दो बाटी और दाल मंगवाई है। मज़ा आ गया, मतलब सेवेंटी रुपीज़ में ये दाल बाटी होगी। पराठे का अगर हर इंसान का पच्चीस रुपये गिनूँ तो हंड्रेड रुपीज़ में आपका लंच हो जाएगा अगर आप कम खाते हैं। और अगर आप ज़्यादा भी खाते हैं मेरे हिसाब से तो आपका डेढ़ सौ रुपये से ज़्यादा बिल नहीं होने वाला। हमारा टोटल हम छः लोग थे और हमारा बिल कुछ आठ सौ समथिंग हुआ, तो आप गिन सकते हैं कि आठ सौ नौ सौ रुपये हुआ। उसमें छाछ भी आई, पापड़ भी आया और सब कुछ मिलके हज़ार रुपये आप बिल गिन लीजिए। तो छः लोगों का बिल हज़ार रुपये हुआ, मतलब कि तकरीबन वही डेढ़ सौ रुपये के आसपास का हमारा बिलिंग हुआ। तो आप इस तरीके से यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। अब मैं रिव्यू कर देता हूँ फूड को। दोस्तों दाल बाटी बहुत ही मज़ा आई। दाल जो बाटी थी पूरी तरीके से पकी हुई थी, कच्ची नहीं थी, और दाल गर्मा गर्म, और आप कहते सकते हैं ना पंजाबी जो टेस्ट आना चाहिए वो दाल के अंदर था। गुजराती अगर आप पसंद करते तो वो तो बाटी के साथ अच्छी भी नहीं लगती, वो टेस्ट नहीं था, लेकिन अच्छा था। बैठने की व्यवस्था भी अच्छी थी। तो दाल बाटी आपको मैं रेकमेंड करूंगा। और पराठा, आलू का पराठा भी बहुत अच्छा था और टेस्ट काफ़ी गर्मा गर्म और फ्रेशनेस वाला था। तो आप जा सकते हैं भाट सर्कल पे, कोई प्रमोटेड वीडियो नहीं है। मैंने खाया, मुझे अच्छा लगा, मैंने वीडियो बनाया, आप तक पहुंचाया। आपको अच्छा लगे फिर आकर कमेंट करिएगा, फिर आकर लाइक सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही अहमदाबाद के आसपास के फूड हम एक्सप्लोर करते रहेंगे। तो जय माता रानी पे आप ज़रूर जाइए, और नीचे अगर आप गए हैं तो आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर करिए।